नमस्कार दोस्तों, maths with Mohan Gupta YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, जो सीरीज हमने शुरू की हुई है जिसमें Mother's Education Hub के संडे को होने वाले ऑफलाइन टेस्ट के 25 maths के क्वेश्चन का SOLUTION हम लोग हर वीक लेकर के आते हैं, उसी का ये अगली, अगला पार्ट है। दोस्तों, पिछला वीडियो मैंने बनाया था, काफ़ी कमेंट्स मुझे मिले कि सर वो 110 नंबर का जो SOLUTION है वो अपलोड कर दीजिए। दोस्तों, मैंने वो वीडियो बनाया है लेकिन उसके अंदर साउंड ही नहीं आ रहा था, उस वजह से वो वीडियो अपलोड नहीं हो पाया। तो दोस्तों उसको स्किप करके मैं आज का वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूं। जो आज टेस्ट हो रहा है उस टेस्ट का SOLUTION मैं आप लोगों के लिए डाल रहा हूं। दोस्तों, ये सीरीज मैं पहले भी बता चुका हूं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल है जो जिन्होंने ये टेस्ट दिया है या नहीं दिया हो। लेकिन जिन्होंने ये टेस्ट नहीं दिया है उन सभी को एक काम करना है कि हर क्वेश्चन को पॉज करना है और देखना है कि वो उसको कैसे सॉल्व कर पाते हैं, और पहले ईमानदारी से खुद की कोशिश करनी है और उसके बाद अगर SOLUTION ना हो तो फिर जाकर के वो उस SOLUTION को देखें कि मैंने यहां किस तरीके से करा है। अगर आपसे SOLUTION हो भी गया है तो आपको मेथड्स में क्या फर्क है वो आप लोगों को देखना होगा। दोस्तों, जिन भी स्टूडेंट के साथ ये प्रॉब्लम आती है कि सर अगर मैं क्वेश्चन टेस्ट में मेरे से हो नहीं पाते हैं, घर आके हो जाते हैं, या फिर जब कोई मुझे उसका SOLUTION बताता है तो मुझे लगता है कि सर मुझसे ये क्वेश्चन हो जाना चाहिए था, तो दोस्तों डेफिनेटली ये सीरीज आप ही लोगों के लिए बनी हुई है। तो इस सीरीज को कंटिन्यू आप लोग देखते रहिए और इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। दोस्तों शुरू करते हैं हम आज की सीरीज के पहले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51 को। 51 क्वेश्चन जैसा कि मुझे दिख रहा है कि ये ज्योमेट्री का है। यदि ट्रायंगल एबीसी में एबी और एसी, तो मुझे सबसे पहले एक ट्रायंगल बनाना होगा, तो मैं एक ट्रायंगल बना लेता हूं। यहां पर ये मैंने एक ट्रायंगल बना लिया। तो इन्होंने कहा है यदि ट्रायंगल एबीसी में एबी और एसी का रेशो, तो मैं इनको नाम दे देता हूं एबीसी। एबी और एसी का रेशो वन रेशो थ्री है, ये वन है, ये थ्री है, ये रेशो है, ध्यान रखना ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। तो रेशो को मैं सर्कल में बना लेता हूं ताकि हमें पता रहे कि वैल्यू नहीं है। एडी बीसी पर लंबवत है, एडी हमने एक लंब डाला है बीसी के ऊपर, तो हमने ये लंब डाल दिया। बीडी की लंबाई वन सेंटीमीटर है, बीडी की लंबाई वन एग्जैक्ट वैल्यू दे रखी है तो मैंने यहां लिख दिया। और एंगल डीएसी एंगल बीएडी का तीन गुना है, एंगल डीएसी ये वाला जो एंगल है वो एंगल बीएडी इस एंगल का तीन गुना है। इसका मतलब अगर ये एंगल थीटा है तो ये पूरा एंगल थ्री थीटा होगा, तीन गुना होगा। तो हमसे पूछा है सीडी की लंबाई क्या होगी, इस सीडी की लंबाई हमसे पूछी जा रही है। तो दोस्तों करते हैं इसको ट्राई, कैसे किया जाना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, अगर ये एंगल थीटा है और यहां से मैं एक लाइन ऐसी खींचूं, ध्यान से आप मेरी बात को सुनिएगा कि ये एंगल भी थीटा हो जाए, तो दोस्तों थ्री थीटा में से अगर थीटा गया तो ये एंगल कितना बचेगा, टू थीटा बचेगा।
अगर मैं आपसे पूछूं कि इस दोनों ट्रायंगल में, इन इस वाले उस वाले ट्रायंगल में देखो तो ये एंगल 90 है तो ये भी 90 हो गया, ये थीटा है ये भी थीटा है और ये साइड दोनों में कॉमन आ गई। इसका मतलब ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए ए ए एस रूल से, दो एंगल और एक साइड इक्वल होने की वजह से ये कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो दोस्तों आप मुझे एक बात बताओ कि जैसे ये कॉन्ग्रुएंट हुए तो ये वन है तो ये भी कितना हो जाएगा वन। अब दूसरी बात हम लोग यहां क्या करने वाले हैं, आप मुझे बताओ क्या ये पूरा एंगल जो है वो टू थीटा है क्या? और आप कहेंगे सर ये भी टू थीटा है। इसका मतलब ये लाइन जो होती है वो किसका काम कर रही है, इस बड़े वाले ट्रायंगल के एंगल बाइसेक्टर का काम कर रही है। आप सबको पता होगा कि कोई भी ट्रायंगल में अगर हम एक एंगल बाइसेक्टर खींचते हैं तो जो रेशो इन दोनों साइड का होता है एक्स और वाई, वही रेशो इन दोनों का होता है। ये पॉइंट हम लोग जानते हैं। तो दोस्तों अगर ये एंगल बाइसेक्टर है इस बड़े वाले ट्रायंगल का, two theta two theta same angle होने की वजह से, तो अगर इसका रेशो वन रेशो थ्री है तो इसका रेशो भी वन रेशो थ्री होगा। आप बताओ ये टोटल कितना है, दो, तो ये इसका तीन गुना कितना हो जाएगा, छह। अगर ये वाली साइड तीन गुना है तो इधर की तरफ ये वाली साइड भी कितनी होगी, तीन गुना। इस पूरे की वैल्यू टू है तो ये तीन गुना छह हो जाएगी। तो दोस्तों हमसे सी डी की लंबाई पूछी गई है, सी से लेकर डी की लंबाई सिक्स प्लस वन कितना हो गया, सेवन। हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों इस सीरीज के अंदर हम कोई फालतू की बात नहीं करते हैं, हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन सॉल्यूशन, कैसे क्वेश्चन किया जाना चाहिए, क्या तरीका आसान है, क्या तरीका मुश्किल है, किन गलतियों से हमें बचना है, इन बेसिक चीजों की हम लोग बात करते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस सीरीज का मैक्सिमम बेनिफिट ले रहे होंगे। और दोस्तों आप अपने फ्रेंड्स के साथ में, आप अपने कलीग्स के साथ में जो आप लोगों के साथ साथ में तैयारी कर रहे हैं, उन सभी स्टूडेंट के साथ ये शेयर कीजिए। दोस्तों ये एप्रिसिएशन, जितने students maths with Mohan Gupta YouTube channel पर जुड़ेंगे और जितने स्टूडेंट्स इन वीडियोस को अप्रिशिएट करेंगे दोस्तों, उतना ही मैं इसमें नया कंटेंट लाने का सोचूंगा। काफी टाइम से मैं देख रहा हूं कि कुछ लिमिटेड स्टूडेंट है जो कंटिन्यूअस वीडियो को देखते हैं। जब मैं उसके स्टैटिस्टिक्स देख रहा हूं कि वही स्टूडेंट्स है जो बार-बार मेरे कंटिन्यू वीडियो को देखे जा रहे हैं, लेकिन वो नए स्टूडेंट्स को ऐड नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप नए स्टूडेंट्स को ऐड करेंगे तो मैं प्रॉमिस कर रहा हूं कि कंप्लीट maths का डिटेल्ड कंटेंट, मतलब इतना कंटेंट जिसको पढ़ने के बाद में आप लोगों को कहीं से भी कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना पड़ेगा, वो maths with Mohan Gupta YouTube channel पर मैं आप लोगों के लिए डालूंगा। दोस्तों देखो यहां पर हमसे पूछा गया है कि इसका मान क्या है। ये एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है और वी बोडमास रूल का क्वेश्चन साफ साफ बन रहा है। दोस्तों आप मुझे एक बात बताइए, वी बोडमास नियम के अनुसार सबसे पहले इनमें अगर हम किसी को सॉल्व करेंगे तो वह है ब्रैकेट, और ब्रैकेट में भी अगर हम देखेंगे तो छोटा ब्रैकेट है और फिर बड़ा ब्रैकेट है। सबसे पहले अगर मैं इसको सोल्व करता हूं तो आप बताओ पंद्रह में से बारह जाएगा, ये क्या बचेगा, तीन।
और तीन में फिर भाग दिया गया है नौ का, तो तीन में नौ का भाग देंगे कितना आएगा, एक बटा तीन। और इसको माइनस किया गया है पांच में से, तो पांच में से एक बटा तीन को अगर हम घटाएंगे तो पांच तिया पंद्रह में से एक गया चौदह बटा तीन। हमारे पास इस पूरे ब्रैकेट का SOLUTION आ गया है। इस पूरे ब्रैकेट का SOLUTION हमारे पास कितना आ गया है, फोर्टीन बाई थ्री हमारे पास SOLUTION आ चुका है। अगर इधर की तरफ अब हम लोग देखें तो ये मल्टीप्लाई का निशान है, यहां पर अगर हम देखें तो डिवाइड में और ऑफ में पहले सॉल्व कौन होगा, ऑफ सॉल्व होगा। ऑफ का मतलब दोस्तों मल्टीप्लाई करना होता है, तो बारह तिया छत्तीस और बत्तीस में भाग दिया गया है छत्तीस का, तो ये बत्तीस बटा छत्तीस ऐसा कुछ बन जाएगा। बत्तीस में बारह तिया छत्तीस का भाग देंगे मल्टीप्लाई, और यहां पर है ऑफ, वो मैंने एज it is लिख दिया। दोस्तों चलो इसको नहीं लिखता, मैं इसको सॉल्व कर चुका हूं। अब आप बताओ ऑफ में और माइन इधर मल्टीप्लाई है, पहले कौन सॉल्व होगा, ऑफ। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना, तो आपको इसको थ्री बाई सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पहले आप इसको सॉल्व करेंगे फिर जाकर के आगे की चीजें होंगी। Plus four minus eight divided by two of four, four यहां पर लिखा हुआ है, ध्यान रखना, टू ऑफ फोर मतलब दो गुना चार करेंगे तो ये आठ हो जाएगा। ये हमारे पास इक्वेशन कुछ इस तरीके से बनके आ गई है। आप मुझे बताओ जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो सेवन से ये कटेगा टू बार और थ्री से ये कट गया थ्री बार, तो आप यहां पर देखेंगे कि एट में एट को डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आएगी वन, ये माइनस है, ये फोर है, प्लस है, ये टू है, ये इंटू है, और ये बत्तीस बटा छत्तीस को अगर हम काट लें तो दोस्तों चार से कटेगा आठ बार, चार से कटेगा नौ बार, ये वैल्यू हमारे पास आ गई है। तो आप देखेंगे ये हो जाएगा sixteen by nine, sixteen by nine और फोर में से वन जाएगा, क्या बचेगा थ्री। तो दोस्तों अगर हम यहां पर देखें तो ये आपका हो गया नौ से डिवाइड अगर मैं इसको करता हूं तो one and seven by nine और वन इसमें जुड़ जाएगा तो four and seven by nine, option number C हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आपको केवल सीक्वेंस का ध्यान रखना है कि किस तरीके से चीजों को सॉल्व करना है। पहले बड़े, पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर ऑफ को सॉल्व करेंगे, फिर डिवाइड को सॉल्व करेंगे, फिर मल्टीप्लाई को सॉल्व करेंगे। ये पूरा का पूरा सीक्वेंस होता है। पहले विनकुलम जो है नहीं इस क्वेश्चन में, फिर ब्रैकेट, ब्रैकेट में पहले छोटा, फिर मंझला, फिर बड़ा, फिर ऑफ, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर एडिशन और सब्ट्रैक्शन, दोनों में से किसी को भी कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस बात को समझ गए हैं। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन हमारा ये रहा। देखो अगला क्वेश्चन हमारे ये कह रहा है कि किसी स्कूल में विद्यालय एक्स से निश्चित संख्या में स्टूडेंट्स प्रेजेंट हुए और 20% स्टूडेंट फेल हो गए। 20% फेल हो गए, इसका मतलब अगर मैं प्रेजेंट स्टूडेंट 100 मान लूं, 100 मान लूं तो उसमें से पास और फेल की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो वो कह रहा है 20% स्टूडेंट फेल हो गए, इसका मतलब फेल हुए हैं 20, तो पास कितने हुए हैं 80। आगे बढ़ते हैं। उसी एग्जाम में विद्यालय एक्स के कंपैरिजन में स्कूल बी से 130% स्टूडेंट अधिक उपस्थित हुए। तो दोस्तों ये प्रेजेंट स्टूडेंट 100 थे, अगर मुझे 130% मतलब 130 ज्यादा प्रेजेंट करने हैं तो स्कूल वाई में 230 स्टूडेंट प्रेजेंट हुए होंगे। वो पूछ रहा है यदि दोनों स्कूल से प्रेजेंट हुए टोटल स्टूडेंट में से 90% स्टूडेंट पास हुए, दोस्तों दोनों स्कूल से मिलाकर के टोटल अगर हम लोग देखें तो स्टूडेंट कितने प्रेजेंट हुए हैं, तो टोटल स्टूडेंट जो प्रेजेंट हुए हैं वो हुए हैं 330, 330। इसमें से 90% पास हुए हैं, इसका 90% मतलब 10% 33 कम कर लो, 297 स्टूडेंट पास हुए हैं। जबकि स्कूल एक्स में कितने पास हुए थे 80, तो स्कूल वाई में कितने पास हुए होंगे 217, 217। तो हमसे पूछा गया है स्कूल वाई के फेल होने वाले स्टूडेंट का परसेंटेज बताओ। टोटल 230 में से 217 पास हुए तो फेल कितने हुए 13, तो हमसे 13 230 का कितना परसेंटेज है, 230 का कितना परसेंट है, ये हमसे पूछा गया है। दोस्तों एक जीरो कटेगा और एक जीरो इधर लगेगा। मैं अगर इसको डिवाइड करूं तो 23 गुना 5 अगर हम लोग करते हैं तो 115 होता है और 23 गुना 6 करते हैं 138 होता है। 5 और 6 के बीच में हमारा आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस बात को समझ गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, यदि x और y दोनों अक्यूट एंगल है और x plus y is less than 90 और ये हमें दे रखा है, तो sec x plus y का मान क्या होगा। दोस्तों जब साइन कोस में बदल जाए, देखो यहां पर साइन और कुछ एंगल दिया गया है और यहां पर कोस और कुछ एंगल दिया गया है। अगर साइन कोस में कब बदलता है, अगर आपको दिया गया है कि साइन ए बराबर है कोस बी के, तो आप तुरंत समझ जाना कि इन दोनों एंगल का सम 90 डिग्री होगा अगर ये अक्यूट एंगल है तो। तो दोस्तों यहां पर इन दोनों एंगल का सम कौन कौन से, टू एक्स माइनस ट्वेंटी और टू वाई प्लस ट्वेंटी, इन दोनों एंगल का सम कितना होना चाहिए, 90 होना चाहिए। बस आपको इसको सॉल्व करना है और आपका आंसर आपके सामने होगा। 20 से 20 कट गया, 2 कॉमन आएगा तो x plus Y, 2 से मैंने काट दिया 90 को 45 डिग्री। X plus Y का मान नाइन फोर्टी फाइव अगर मैं रख दूं तो sec 45 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, रूट टू। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। दोस्तों जो भी स्टूडेंट इस सीरीज को, इस टेस्ट को नहीं दिए हैं, उनसे एक प्रार्थना है, उनके लिए एक सजेशंस है कि वो सबसे पहले इसको क्वेश्चंस को खुद से ट्राई करें। अगर आप इस सीरीज का मैक्सिमम बेनिफिट लेना चाहते हैं तो वो क्वेश्चन को उसी तरीके से करें जैसा मैं कह रहा हूं।
देखो दोस्तों अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55, एल्जेब्रा का क्वेश्चन दिख रहा है। इसकी वैल्यू दी गई है, इसकी वैल्यू दी गई है, इसकी वैल्यू दी गई है, इसकी वैल्यू पूछी है। दोस्तों मुझे साफ साफ एक चीज नजर आ रही है कि इन दोनों वैल्यू से आप सबको पता होगा x plus y plus z का होल स्क्वायर का formula, x plus y plus z का स्क्वायर कर रहा हूं, 7 का स्क्वायर 49, और x plus y plus z का स्क्वायर क्या होता है, x square plus y square plus z square, जो तो हो गया 85 plus two x y y z z x. मैंने यहां पर x plus y plus z का होल स्क्वायर किया है तो 7 का square 49 is equal to ये आता है और plus two x y y z z x आता है। दोस्तों अगर ये 85 इधर जाएगा तो माइनस में 36 बचेगा और 2 से कट जाएगा तो माइनस में 18, इसकी वैल्यू हमारे पास माइनस में 18 आ गई है। इसकी वैल्यू कितनी आ गई है हमारे पास, माइनस में 18 आ गई है, ये ध्यान रखिएगा। अब हमसे एक्स वाई जेड का क्यूब पूछा गया है। दोस्तों एक फॉर्मूला आपको पता होगा, x cube plus y cube plus z cube, जिसका मान है 913। ध्यान से सुनिएगा, मैं यहां पर हमेशा पहले भी मैं हर वीडियो में बोलता आया हूं कि ये सीरीज उन स्टूडेंट्स के लिए नहीं है जिनको बेसिक बिल्कुल नहीं पता, क्योंकि दोस्तों थोड़ा बहुत आपको पढ़ा हुआ होना चाहिए तब आपको ये चीजें समझ में आएंगी। अगर आपने अलजेब्रा बिल्कुल नहीं पढ़ी है तो ये पूरी बात आपके सिर के ऊपर से जाएगी। इस सीरीज के अंदर हम लोग काम कर रहे हैं कि आपके सारे टॉपिक्स का एक बार रिवीजन हो जाए। तो आपने पढ़ा होगा x cube plus y cube plus z cube, जिसका मान 913 है, minus three x y z equal to होता है x plus y plus z जो कि है 7 into x square plus y square plus z square जो है 85 minus x y plus y z plus z x, जिसका मान हमारे पास माइनस में 18 है। इसका मान हमारे पास कितना है, माइनस में 18। इसको सॉल्व करना है तो दोस्तों माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये हो गया 103, 7 से गुना करेंगे 721, 721 इधर आएगा माइनस हो जाएगा तो 913 माइनस 721 और थ्री एक्स वाई जेड उधर चला जाएगा थ्री एक्स वाई जेड। तो अगर मैं इसको घटाऊंगा तो 291 बराबर थ्री एक्स वाई जेड। तो दोस्तों 3 से ये कटेगा, छह तीन अट्ठारह, चार तिया बारह, एक्स वाई जेड की वैल्यू 64 आ गई है। हमें इसका क्यूब रूट करना है, 64 का क्यूब रूट होता है 4। यही हमारे सवाल का आंसर होगा। चलो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो एल्जेब्रा का क्वेश्चन लग रहा है मुझे। देखो साइन स्क्वायर बीटा का मान पूछा गया है हमसे और ऑप्शन में अगर आप देखें तो कहीं पर भी अल्फा का जिक्र नहीं हो रहा है। इसका मतलब हमको अल्फा को एलिमिनेट करना है और अल्फा को एलिमिनेट करने का एक ही तरीका होता है आइडेंटिटी का इस्तेमाल करना। इसका मतलब आप sine square alpha plus cos square alpha की वैल्यू 1 रख देंगे।
आप मुझे बताओ, ये तो आइडेंटिटी होती है ना हमारी, साइन अल्फा का मान यहां से क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर बी साइन बीटा होगा, और मुझे साइन अल्फा का स्क्वायर करना है तो बी साइन बीटा का स्क्वायर करूंगा तो B square sine square beta plus cos square alpha. दोस्तों कोस अल्फा का मान है ए कोस बीटा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ए कोस बीटा, मुझे स्क्वायर करना है तो A square cos square beta आएगा, लेकिन कोस स्क्वायर बीटा को क्या मैं one minus sine square beta लिख सकता हूं क्या? दोस्तों हम ऐसा क्यों कर रहे हैं और बराबर एक कर दिया, क्योंकि मुझे साइन स्क्वायर बीटा का मान चाहिए, कॉस का मान नहीं चाहिए, तो मैंने कॉस को साइन में चेंज कर दिया। अब हमारा सवाल खत्म हो चुका है, हमसे साइन बीटा का मान पूछा गया और हमारे पास केवल साइन बीटा है। दोस्तों आप मुझे एक बात बताएं कि अगर मैं यहां से देखूं तो sine square beta A square ये रहा और A B square sine square beta हमारे पास ये रहा। इन दोनों के अंदर अगर मैं साइन स्क्वायर बीटा कॉमन ले लूं, साइन स्क्वायर बीटा कॉमन ले लूं, तो दोस्तों यहां तो बचेगा बी स्क्वायर और यहां बचेगा माइनस का ए स्क्वायर बराबर वन, और दोस्तों ये ए स्क्वायर उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो हमारा आंसर है साइन स्क्वायर बीटा का मान पूछा गया है तो वन माइनस ए स्क्वायर के नीचे B square minus A square आ जाएगा। B square minus A square की जगह नीचे A square minus B square है। दोस्तों अगर इसको उल्टा करना है तो इसको भी उल्टा करना पड़ेगा। भाई मेरे पास साइन स्क्वायर बीटा की वैल्यू क्या आई है, one minus A square upon B square minus A square. लेकिन अगर मैं इसको A square minus B square करना चाहता हूं तो इधर भी ए स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी मेरा आंसर आ जाएगा। चलो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस बात को समझ गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है हमारा। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन मुझे साफ साफ नजर आ रहा है। देखो ये हमसे पूछ रहा है कि इसका मान क्या होगा। दोस्तों मुझे एक बात साफ साफ जो नजर आ रही है ना वो ये आ रही है कि ऑप्शंस के अंदर m और n नहीं है। इसका मतलब साफ साफ ये है कि m और n जितने भी हैं वो सब के सब कटेंगे, तो आपको m और n को देखना नहीं है, केवल न्यूमेरिकल वैल्यू देखनी है। यहां वन है, यहां माइनस टू है, यहां माइनस वन है और कुछ नहीं है। इसका मतलब सिक्स की पावर वन है, पंद्रह की पावर माइनस दो का मतलब नीचे की तरफ दो बार पंद्रह आ जाएगा, और पच्चीस की पावर माइनस एक है तो नीचे से ऊपर पच्चीस चला जाएगा। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर होगा। देखो दोस्तों पांच से कटेगा तीन बार, पांच से कटेगा पांच बार, पांच से कटेगा तीन बार, तीन से कटेगा दो बार, two by three option number B हमारे सवाल का आंसर हो गया। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इस बात को समझ गए। जिसको जहां पर दिक्कत आए वो उस चीज को दोबारा से देख लेगा, लेकिन आपको बात को समझना होगा।
देखो दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि सात अंकों वाली एक संख्या है वो 72 से डिविजिबल है और x is not equal to y, तो 2x plus three y का मान ज्ञात करो। दोस्तों अगर ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, 72 से डिविजिबल है तो 72 का मतलब होता है 9 इंटू एट, वो 9 और 8 दोनों से डिविजिबल होगी। अब हम बात करते हैं 8 के लिए। दोस्तों 8 के लिए मैंने आपको डिविजिबिलिटी रूल आपको पता होना चाहिए कि अगर तीसरा डिजिट ओड होता है तो जो लास्ट के दो अंक हैं हम केवल इसको डिवाइड करेंगे 8 से, और डिवाइड करने पर रिमाइंडर 4 बचना चाहिए। अगर ओड होता है, अगर इवन होता है तो लास्ट के दो अंकों में भाग जाना चाहिए। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं यहां पर 1 रखता हूं तो 8 का भाग चला जाएगा। अगर मैं यहां 3 रखता हूं, ध्यान रखना y का मान अगर मैं 3 रखता हूं, y का मान अगर मैं 3 रखता हूं 36, तो 8 चौक 32 कितना बचेगा, 4 बचेगा। तो एक तो संख्या ये हो गई और अगली संख्या से 4 अधिक होती है, मतलब 76 होगी। आप देख सकते हैं इसमें मैं 8 का भाग दूंगा तो 8 में बेहतर कितना बचेगा, 4। इसका मतलब लास्ट के दो डिजिट जो हैं, मतलब y का मान जो है वो क्या क्या पॉसिबल है, y का मान 3 हो सकता है या फिर 7 हो सकता है, ये दो वैल्यू पॉसिबल है, y की दो दो वैल्यू पॉसिबल है। अब हम बात करते हैं x की वैल्यू की। दोस्तों अगर ये 9 से डिविजिबल है तो इसके अंकों का योग 9 से डिविजिबल होगा। अंकों के योग में आपको 9 लेने की जरूरत नहीं होती, इनको छोड़ दो। यहां पर देखेंगे 6 और 4 10 हो रहा है, 9 चले जाएंगे, 1 बचेगा, 1 और 2 3 बचेगा। ध्यान से सुनना, अंकों का योग करते वक्त हमें 9 लेने की जरूरत नहीं होती है। 9 हटा दो, 9 हटा दो, 6 और 4 10 में से 9 हटा दो, 1 बचेगा, 1 और 2 3, 3 प्लस एक्स प्लस वाई, ध्यान से सुनिएगा, 3 प्लस एक्स प्लस वाई, ये संख्या 9 से डिविजिबल होनी चाहिए। अब देखो, अब y का मान क्या क्या हो सकता है, पहले मैं बात करता हूं y का मान अगर 3 हुआ तो, अगर y का मान 3 हुआ तो क्या होगा, 3 और 3 6, इसको 9 से डिवाइड होने के लिए x को भी 3 होना पड़ेगा, लेकिन उसने क्वेश्चन में मना करा है कि x और y का मान बराबर नहीं है, इसका मतलब ये वैल्यू पॉसिबल नहीं है, y की वैल्यू 3 पॉसिबल नहीं होगी, यहां से कैंसिल आउट हुआ है। अब मैं y की वैल्यू अगर 7 रखता हूं दोस्तों तो आप देखेंगे 7 और 3 10, 10 में 8 और जोड़ेंगे 18 हो जाएगा, तो ये 9 से डिविजिबल होगा। इसका मतलब x का मान 8 और y का मान 7 होगा। तो हमसे जो पूछा है वो पूछा है two x plus three y. अगर मैं x की जगह 8 रखता हूं तो 8 दूना 16 और y की जगह 7 रखता हूं तो 7 तिया 21, और अगर दोनों को जोड़ता हूं 37, ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 9, नौवां सवाल देखो, क्वेश्चन नंबर 59 है आपका। ये डीआई का क्वेश्चन नजर आ रहा है मुझे।
ये कह रहा है कि 2015 में देखो, कभी भी डीआई के क्वेश्चन में ऊपर की चीजें मत पढ़ा करो, केवल एक नजर फेर दिया करो कि कोई डेटा तो नहीं दिया, आप उसमें टाइम वेस्ट मत करो, उसमें वही सारी चीजें आएंगी कि निम्न अंक तालिका का देखो और इसमें डेटा दिया उसका अध्ययन करो। आपको क्या जानना है, आपको सीधा डेटा अगर कुछ दिया है कि इतने स्टूडेंट है, इतने लीटर दूध बिका, इतनी सेल हुई, कुछ डेटा दे रखा है, वो काम का है। 2015 में संस्थान ए, सी और ई में, 2015 में ए, सी और ई में नामांकित छात्रों की कुल संख्या 2017 में बी और डी में नामांकित, 2017 में बी और डी में नामांकित कुल छात्र संख्या से अनुपात बताओ। दोस्तों अगर मैं इन तीनों का टोटल करूं तो मैं देखो ये 200 है, ये 200 से 20 ज्यादा, 20 इधर पकड़ा भी दूंगा तो भी ये 200 से 30 कम रहेगा। इसका मतलब ये 600 से 30 कम 570 होने वाला है। टोटल इस तरीके से आपको करना है फटाफट से। इनका टोटल करूंगा 380 होगा। इसका रेशियो पूछा उन्होंने, 19 से कट रहा है तीन बार, दो बार, तीन अनुपात दो, ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो गया। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है देखो, हम्म अगला क्वेश्चन कर रहा है हमारा कि ओ सेंटर वाले सर्कल में पी ए एक्स और पी बी वाई एक बाह्य पॉइंट पी से पॉइंट ए और बी पर खींची गई टेंजेंट है। ओके, तो ये एक ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, तो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम एक सर्कल बना लेते हैं, ये हमने सर्कल बना लिया। फिर उसने बोला है कि आ, कोई बाहर का बिंदु है, वहां से हमने दो टेंजेंट खींची है, तो एक टेंजेंट मैंने ये खींच दी और दूसरी टेंजेंट हमको ये खींच दी हमने, ठीक है। और इनका नाम दिया गया है उसने पी ए एक्स, तो पी ए और ये एक्स हो गया, पी बी और ये वाई हो गया, ठीक है। फिर बोल रहा है कि सर्कल पर एक पॉइंट क्यू इस प्रकार है कि क्यू ए एक्स 59 है, एंगल क्यू ए एक्स, सर्कल पर कोई पॉइंट हमने लिया क्यू, तो एंगल क्यू ए एक्स ये वाला एंगल हमको दिया है 59 डिग्री, और angle Q B Y, Q B Y ये वाला एंगल हमको दिया है 72 डिग्री, बहत्तर डिग्री। तो हमसे पूछा एंगल ए क्यू बी का माप क्या होगा, ए क्यू बी ये वाला एंगल हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है, पता करते हैं। दोस्तों अगर ये सर्कल का सेंटर है तो आप मुझे बताओ क्या ये, ये और ये, क्या ये तीनों रेडियस नहीं है क्या? तो आप कहेंगे सर बिल्कुल है, तो बराबर हो गई। हम जानते हैं कि सर्कल के सेंटर से जब भी हम टेंजेंट को मिलाते हैं तो एंगल 90 बनता है। तो आप मुझे बताओ जब मैंने ये टेंजेंट है इसको मिलाया तो ये पूरा एंगल 90 होना चाहिए, 90 में से 59 है तो क्या ये एंगल 31 हो गया? और क्योंकि ये दोनों साइड बराबर हैं, अगर ये एंगल 31 है तो ये वाला एंगल भी 31 हो जाएगा। सिमिलरली ये पूरा एंगल 90 है, 90 में से अगर ये 72 है तो ये बचा 18, और अगर ये 18 है तो ये भी 18 हो जाएगा। तो दोस्तों 18 और 31 को जोड़ देंगे तो ये टोटल एंगल आ जाएगा 49 डिग्री। ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ।
दोस्तों मेरी पूरी कोशिश रहती है कि हम वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करें। आप लोगों का टाइम जो है ना वो बेहद कीमती है, बहुत कीमती टाइम है और उसको मैं कभी भी खराब करने की नहीं सोचता हूं। तो मैं आप देखा करो कि सिर्फ और सिर्फ हम पढ़ाई की बात कर रहे हैं। आप जितने सेकंड भी आप बिताएंगे, मिनट की मैं घंटों की बात नहीं कर रहा हूं, जितने सेकंड आप बिताएंगे वो एक एक सेकंड आप लोगों के काम आएगा। दोस्तों ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन नजर आ रहा है हमें, ये इन्होंने पूछा है कि ये किसके बराबर है। ओके, सबसे पहले तो देखो कभी भी sec square plus cosec square हो तो आप इसको गुणा भी कर सकते हो, ये दोनों वैल्यू बराबर होती है, प्लस में और गुणा में। क्वेश्चन में करेक्शन नहीं किया है, कहीं आप सोचो क्वेश्चन में करेक्शन करा है, चाहे प्लस करो चाहे गुणा करो बात एक ही होती है। तो दोस्तों रूट किसमें, सेक स्क्वायर और कोसेक स्क्वायर की बात कर रहा हूं। तो जब मैं इसका रूट करूंगा तो ये सेक और कोसेक हो जाएगा। मैं सबको साइन और कॉस में बदल लेता हूं। तो दोस्तों सेक को मैं लिख सकता हूं वन अपॉन कॉस और साइन को मैं लिख सकता हूं वन अपॉन साइन। अच्छा अब इधर देखो वन माइनस साइन स्क्वायर जो होता है वो होता है कॉस स्क्वायर। तो कॉस स्क्वायर में और कॉस में कॉस कॉमन आ जाएगा, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा वन प्लस कॉस। तो दोस्तों वन प्लस कॉस से वन प्लस कॉस कट जाएगा, यहां बचेगा साइन बटा कॉस, साइन बटा कॉस। एक साइन से साइन कट गया तो वन अपॉन कॉस स्क्वायर, जिसे हम बोल सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन भी डीआई का नजर आ रहा है मुझे। ये कह रहा है कि संस्थान ए और बी में मिलाकर कंप्यूटर विज्ञान के अध्ययन करने वाले छात्र, कंप्यूटर विज्ञान इसको इंग्लिश में पढ़ते हैं, by what percentage is the number of students studying computer science in institute A and B more than the number of student studying arts in institute B and C. Computer science A और बी में, ये रहा computer science A and B में is more than arts in B and C, B and C में आर्ट्स। दोस्तों इनका टोटल हो गया 100 और इनका टोटल हो गया, अगर मैं दो इधर पकड़ा दूं 105, तो 105 100 से कितना परसेंट ज्यादा है, 5%। ये तो बिल्कुल कैलकुलेशन करनी नहीं थी, आपको सिंपल सा सवाल दे दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये रहा कि ट्रायंगल एबीसी की साइड 5, 6 और 7 सेंटीमीटर लंबी है। एबी को विस्तारित करने पर किसी वृत्त को बिंदु पी पर स्पर्श करती है, एसी को विस्तारित करने पर उसी सर्कल को पॉइंट क्यू पर स्पर्श करती है। एबी और एसी, ठीक है, और बीसी को सर्कल are पर, बिंदु आर पर स्पर्श करती है। ओके, तो दोस्तों ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बन रहा है, मैं आपको बता दूं, यहां समझा दूं, कलर चेंज करते हैं।
ये एक ट्रायंगल है ए बी सी। इन्होंने कहा है कि ए बी को जब बढ़ाते हैं तो किसी सर्कल को पॉइंट पी पर स्पर्श करती है, पॉइंट पी पर यहां स्पर्श कर रही है। अगर एसी को बढ़ाते हैं, इसको एसी को, तो वो पॉइंट आर पर स्पर्श कर, पॉइंट क्यू पर स्पर्श कर रही है, पॉइंट क्यू पर। और बीसी को पॉइंट आर पर, बीसी को ये सर्कल आर पॉइंट पर स्पर्श कर रहा है। तो हमसे पूछा गया है AQ की लंबाई क्या होगी। दोस्तों ध्यान रखो, एक तरीके से ये जो क्वेश्चन है ना वो किस तरीके से है, एक टेंजेंट ये खींची गई है, एक टेंजेंट ये खींची गई है, एक टेंजेंट ये खींची गई है। जब भी इस तरीके का क्वेश्चन बने तो हमेशा इस ट्रायंगल का जो पेरीमीटर होता है, याद रखो ट्रायंगल का जो पेरीमीटर होता है ये होता है ट्वाइस ऑफ टेंजेंट, क्योंकि दोनों टेंजेंट की लंबाई तो बराबर होगी। इस टेंजेंट ए पी की लंबाई और ए क्यू की लंबाई तो बराबर होगी, हमेशा इन दोनों टेंजेंट की लंबाई तो बराबर होगी, तो इसका पेरीमीटर जो होता है वो टेंजेंट का डबल होता है। तो आपसे ए क्यू जो पूछा गया है, ए क्यू मतलब टेंजेंट पूछा गया है, आपसे टेंजेंट की वैल्यू पूछी गई है, तो बताओ ट्रायंगल का पेरीमीटर पांच छह और सात को अगर जोड़ेंगे तो 18 और 18 से दो कटेगा नौ, नाइन हमारा आंसर हो जाएगा। देखो ये रिजल्ट कैसे आया, इन सारी बातों को हम लोग जब टॉपिक डिस्कस करेंगे मैं आपको सारी बातें बताऊंगा, लेकिन दोस्तों आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस सीरीज में। आप लोग देखेंगे कौन कौन से रिजल्ट हैं जो हमें याद रखने चाहिए। फिर देखो इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, 2015 में बी सी और ई में, 2015 में बी सी और ई में नामांकित छात्रों की कुल संख्या 2016 में ए डी एफ में, 16 में ए, ए ये हो गया, डी और एफ में नामांकित छात्रों की कुल संख्या से x परसेंट अधिक है, तो x का निकटतम मान बताओ। दोस्तों अगर मैं इसका टोटल करूं तो ये 20 इधर जाएगा, 200 200 200 600 हो गया। और यहां पर अगर मैं टोटल करूं तो देखो ये 200 है, ये 25 कम है, ये 35 कम है, मतलब 60 कम हो गया, तो 60 कम करेंगे 540 हो गया। तो पूछ रहा है कि ये कितना ज्यादा है, तो दोस्तों अगर मैं इसका रेशियो निकालूं तो 0 से 0, 6 से कटेगा 9 बार, 6 से कटेगा 10 बार। आपसे ये पूछा जा रहा है 10 9 से कितना ज्यादा है, तो दोस्तों एक ज्यादा है 9 से, 1/9 को हम बोलते हैं eleven and one by nine percent, तो 11.1% ये हमारा आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक ठेकेदार ने 130 दिन में टाइम एंड वर्क का सवाल नजर आ रहा है मुझे, 130 डेज में काम पूरा करने का जिम्मा लिया, 150 व्यक्तियों को 25 दिनों के लिए काम पर लगाया और वे काम का एक चौथाई भाग खत्म कर देते हैं। अगर 25 दिन में एक चौथाई काम हुआ है मतलब पूरा काम 100 दिनों में होता, 100 दिनों में होता तो 25 दिन का काम हो गया, 75 दिन का काम अभी भी बाकी है। ध्यान रखना, अगर एक चौथाई काम, उसने बोला है कि वन फोर्थ काम हो गया, अगर एक चौथाई काम 25 दिनों में हुआ है तो पूरा काम 100 दिन का था, 100 में से 25 दिन का काम हो गया तो अभी 75 दिन का काम बाकी है। ध्यान रखना 150 लोगों के 75 दिन का काम अभी भी बाकी है। आगे बात करते हैं, यह वह व्यक्तियों की संख्या घटाकर अब 100 कर देता है और वो 60 दिनों तक काम करते हैं। 100 लोगों ने 60 दिन तक काम किया, इसका मतलब 100 गुना 60 करेंगे 6000 लोगों ने काम कर दिया। टोटल काम बाकी कितना था? 150 लोगों के 75 दिन का। इसको अगर गुणा करें तो देखो जीरो तो रहेगा, 15 5 75, 105 और 7 112। इतने में से 6000 लोगों ने काम कर दिया तो बचा कितना? 5250 लोगों का काम अभी भी बच गया। आगे बढ़ते हैं, तो बोल रहे हैं इसके बाद मजदूर 10 दिनों तक आराम करते हैं, शेष काम को पूरा करने के लिए कितने व्यक्तियों को काम पर लगाना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों इतना काम बचा हुआ है, ये तो आपने निकाल लिया कि इतना काम अभी बचा हुआ है। अब ध्यान से सुनिएगा, 25 दिन पहले हो गए, 60 दिन एक हो गए और 10 दिन उन्होंने आराम किया, तो दोस्तों टोटल हो गया 80, 95 हो गया। 95 दिन हो गए तो बचे कितने दिन? 35 दिन। 130 में से 95 कटाएंगे तो 35 दिन में इतने लोगों का काम करना है, तो इसको 35 से डिवाइड करेंगे, 5 से कटेगा 7 बार, 5 से 1 5 0, 5 से डिवाइड, 7 से डिवाइड करेंगे, 7 पंजू 35, 150 लोगों को काम पर लगाना पड़ेगा, 150। ध्यान रखना दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर तो 150 हो गया, लेकिन अगर वो सवाल में ही पूछता कितने और मजदूरों को लगाना पड़ेगा तो आपका आंसर 150 नहीं 50 होता, क्योंकि 100 मजदूर तो पहले से ही थे, घटा के 100 करा था ना। अब वो बोलता कितने और लगाएंगे तो 150 करने के लिए 50 और चाहिए थे, लेकिन उसने पूछा है कि कितने आदमियों को लगाएं, तो हमारा आंसर जो होगा वो 150 होगा। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आसानी सवाल था ये वाला, ज्यादा मुश्किल नहीं था कुछ। कोई वस्तु 640 रुपए में सेल करके, प्रॉफिट एंड लॉस का सवाल है, किसी व्यक्ति को वस्तु के एसपी पर 15% का लॉस होता है। एसपी तो यही है, इस पे 15%, देखो इसका 10% हो गया 64, 5% हो गया 32, दोनों को जोड़ेंगे 96। अगर 640 में बेचने से 96 का लॉस हो गया, ध्यान से सुनिएगा, 640 में बेचने से 96 रुपए का लॉस हो गया, वो हमें क्वेश्चन में ये कह रहा है। इसका मतलब उसकी कॉस्ट प्राइस 96 ज्यादा होगी। अगर मैं 96 बढ़ाता हूं तो ये 736 रुपए इसकी कॉस्ट प्राइस हमारे पास आ गई, 736 रुपए हमारे पास इसकी कॉस्ट। देखो 15% को कैलकुलेट मन में ही कर लेना है आप लोगों को। अब वो बोल रहे हैं वस्तु के सीपी पर 15% लाभ बताओ। सीपी ये हो गया, 15% लाभ प्राप्त करने के लिए इसे कितने रुपए में बेचना चाहिए। दोस्तों अगर 15% लाभ कमाना है तो 15% मतलब 115% पे बेचना होगा, 115% पे हमें सेल करना होगा, इतने में हमें सेल करना होगा। ये वैल्यू हमको फाइंड आउट करनी है दोस्तों। 15%, अब मैं यहां पर थोड़ा सा एक काम करना चाहता हूं। देखो आप एक बात को समझिए, अगर मैं ये 100 हटाता हूं तो ये पॉइंट आ जाएगा, ध्यान से सुनिएगा।
अगर मैं इसको डबल कर दूं 2.3 हो जाएगा, और इसको आधा कर दूं, इसका आधा करूंगा तो 3 6 8 इतना हो जाएगा। तो मैं अगर केवल यूनिट डिजिट देखूं तो आठ या 24 इकाई का अंक 4 आना चाहिए और डिजिट पॉइंट के बाद में एक अंक होना चाहिए। तो ये दोनों तो नहीं होंगे, पॉइंट में है ही नहीं, पॉइंट में 4 ये आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी मेरा आंसर हो जाएगा। हम कैलकुलेशन को किस तरीके से एलिमिनेट कर सकते हैं दोस्तों, ये बात मैं आपको सिखा रहा हूं। कई स्टूडेंट 115 से गुना करने बैठ जाते हैं। दोस्तों ये चीज मेरे को सिखाने में इतना वक्त लग रहा है, लेकिन मेरी प्रैक्टिस में जब स्टूडेंट की प्रैक्टिस में इतना होता है तो वो इनको करता नहीं है, वो उसको मन में ही कर लेता है कि अगर मैं इसको आधा और इसको डबल कर दूं तो 2.3 हो जाएगा और इसको आधा, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दो से डिवाइड भी कर रहा हूं, दो से मल्टीप्लाई भी कर रहा हूं। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। एल्जेब्रा का सवाल है। देखो मुझे यहां पर दिख रहा है कि ए स्क्वायर है और टू ए है, तो मैं इनको साथ में रखूंगा। ए स्क्वायर टू ए इधर आएगा तो माइनस टू ए बन जाएगा। इधर से ये माइनस का फोर बी स्क्वायर इधर की तरफ आएगा तो प्लस का फोर बी स्क्वायर हो जाएगा, और ये माइनस का सिक्सटीन बी इधर आएगा तो प्लस का सिक्सटीन बी हो जाएगा। तो मैं तीनों टर्म को उधर ले जा चुका हूं, अभी भी सी स्क्वायर बचा हुआ है उसको मैंने लिख दिया, और जो 17 है उसको अगर मैं एक इधर और 16 इधर ब्रेक कर दूं दोस्तों, क्यों कर रहा हूं अभी आपको समझ में आ जाएगा, तो इधर की तरफ जीरो बचेगा। दोस्तों ऐसा मैंने इसलिए ब्रेक किया, आप देखेंगे कि ये सब के सब होल स्क्वायर बन गए। एल्जेब्रा का ये पूरा का पूरा एक टाइप ही है जिसमें हम बोलते हैं कि स्क्वायर्स का सम जीरो तभी हो सकता है जब अलग अलग सभी टर्म जीरो, वो पूरा टाइप बन रहा है। दोस्तों ये बन गया ए माइनस वन का होल स्क्वायर, ये बन गया आपका टू बी प्लस फोर का होल स्क्वायर, और ये है आपका सी का स्क्वायर। दोस्तों अगर स्क्वायर्स का योग जीरो है तो ये भी जीरो है। ये जीरो कब होगा? जब ए बराबर एक होगा। ये जीरो कब होगा? अगर ये जीरो हुआ तो टू बी बराबर माइनस फोर, तो बी की वैल्यू क्या आ जाएगी? माइनस टू, और सी की वैल्यू कितनी है? जीरो। तो हमसे पूछा है A cube plus B cube plus C cube का मान क्या होगा? तो दोस्तों एक का क्यूब एक, माइनस दो का क्यूब माइनस आठ और जीरो का क्यूब जीरो, माइनस सात हमारे सवाल का आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। 50 व्यक्तियों की दैनिक आय को दिखाया गया है, ठीक है, ये 50 लोगों की आय दिखाई गई, लेस देन 200, लेस देन 250, 300, 350, 400, इतने इतने लोग हैं, ठीक है। तो कितने व्यक्ति 200 रुपए या उससे अधिक लेकिन 300 से कम? देखो 300 से कम कमाने वाले 34 लोग हैं टोटल, जो 300 से कम कमाते हैं, जीरो भी कमा सकते हैं, दो भी कमा सकते हैं, 500 भी, 150 भी कमा सकते हैं, 275 भी कमा सकते हैं। लेकिन उसने बोला ये 200 से अधिक होना चाहिए, तो 200 से कम वाले जो 12 लोग हैं उनको हमें हटाना पड़ेगा। भाई 34 लोग थे जो 300 से कम वाले थे, जीरो से लेके 300 के बीच वाले थे, लेकिन उसमें से मुझे जीरो से 200 वाले 12 हटाने हैं। अगर मैं इनको हटा दूंगा तो 22 लोग, ऑप्शन नंबर बी मेरा आंसर हो जाएगा।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। एबीसी के बीच इतने रुपए की राशि को इस प्रकार डिवाइड किया गया है कि ए और बी का जो रेशो है वो हमें क्वेश्चन में दे रखा है दोस्तों नाइन रेशो एट, और ए और सी का ध्यान रखना, ए और बी का और ए और सी में कॉमन कौन है, ए। ए की वैल्यू यहां नौ है और ए की वैल्यू यहां चार है। सेम करने के लिए नौ को चार से और चार को नौ से, अगर मैं इसको चार से गुना करूंगा तो छत्तीस और बत्तीस, ये ए और बी का रेशो आ गया। और इसको नौ से गुना करूंगा तो छत्तीस और पैंतालीस ए और सी का आ गया है। तो ए का तो छत्तीस था ही, सी का कितना हो जाएगा पैंतालीस। तो हमसे पूछा है बी का भाग बताओ, आपको पैसा इस अनुपात में बांटना है। दोस्तों अगर मैं इनका टोटल देखूं तीस, साठ, सौ, एक सौ ग्यारह, एक सौ तेरह, एक सौ तेरह में से बत्तीस रुपए बी को पकड़ाने, इतना हिस्सा हमें बी को देना है, इतना हिस्सा हमें बी को देना है टोटल पैसे में से। दोस्तों अगर ये एक सौ बारह होता, ध्यान से सुनिएगा, अगर ये एक सौ बारह होता, है नहीं, है एक सौ तेरह। मैं इसको एक बार के लिए अप्रोक्सीमेट मेरे को दिखते ही सोलह के पहाड़ा याद आया, मैंने देखा कि अगर ये एक सौ बारह होता तो सोलह से करता दो बार और सोलह से ये करता सात बार, इसका मतलब दो बटा सात हिस्सा हमें देना है और दो बटा सात आप सब जानते हैं अट्ठाईस सही चार बटा सात परसेंट होता है। दोस्तों आपने नीचे की वैल्यू को थोड़ा सा कम किया था, इस वजह से जो आपकी आंसर आया है वो थोड़ा सा क्या है, ज्यादा है। यहां पर आपको एक सौ बारह किया है तो आपने दो बटा सात किया है, इसको एक सौ तेरह था ना, ज्यादा से भाग देना था, तो हमारा आंसर थोड़ा सा और कम होगा। तो दोस्तों ध्यान से सुनिए, हमारा आंसर होगा अट्ठाईस उनतीस, उनतीस परसेंट के आसपास हमारा आंसर आएगा। तो इसका तीस परसेंट अगर मैं देखूं तो इसका दस परसेंट है इकतीस सौ, तीस परसेंट हो गया तिरानवे सौ, तिरानवे सौ थोड़ा सा कम, ऑप्शन नंबर सी मेरा आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी है नौ हजार चौबीस। मैं सिर्फ अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालूंगा क्योंकि ऑप्शन देखो बारह हजार, दस हजार, नौ हजार, आठ हजार, काफी गैप है हमारे पास, तो मैंने सिर्फ अप्रोक्सीमेशन करके इसका आंसर निकाल दिया। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ज्योमेट्री का सवाल, यदि बीई और सीएफ एक ट्रायंगल एबीसी की दो मीडियन है, A B C, BE and CF ये दो मीडियन है। अगर मीडियन है तो ये इनका इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो होगा केंद्रक होगा। जी उनका प्रतिच्छेद बिंदु है, ईएफ और एजी का प्रतिच्छेद बिंदु ओ है। ईएफ और एजी, एजी को मैं आगे बढ़ा देता हूं, इसका प्रतिच्छेद बिंदु ओ है। तो हमसे पूछा है एओ और ओजी का रेशो क्या होगा इनका। दोस्तों ये एक रिजल्ट होता है, आपको ये रिजल्ट याद भी होना चाहिए। ये ratio three ratio one ratio two होता है। क्यों होता है जब हम डिटेल में कभी पढ़ेंगे मैं आपको बताऊंगा। तो ए और ओजी का रेशो थ्री रेशो वन हो जाएगा। ये रिजल्ट आपको याद होना चाहिए, आप लोग याद रखना। अगर नहीं है कभी भी ट्रायंगल की अगर तीनों मीडियन खींचते हैं, एक दो तीन, तीनों मीडियन खींची, इसको मैंने मिलाया तो ये ratio three ratio one ratio two होगा। चलो बढ़ते हैं आगे। किसी बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दोस्तों टू पाई आर एच होता है, टू पाई आर एच, इसका मान आपको दिया है 462। आगे बढ़ते हैं, और इसके बेस का एरिया इतना है, बेस जो बेलन का होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर की वैल्यू आपको दे रखी है 346.5। बेलन का वॉल्यूम क्या होगा, तो वॉल्यूम के लिए पाई आर स्क्वायर एच होता है फॉर्मूला। पाई आर स्क्वायर का मान तो है, केवल एच हमें निकालना है। एच कब निकलेगा, जब मैं आर का मान यहां से निकाल के यहां रखूंगा। तो दोस्तों करते हैं कैलकुलेशन, कैलकुलेशन कैलकुलेशन तो करनी पड़ेगी, पॉइंट हटाएंगे जीरो। ओके देखो दोस्तों 11 से ही कट रहा है दो बार, 11 से ही कटेगा, 11 तिया तैंतीस, ग्यारह एक ग्यारह, ग्यारह पंजू पचपन, ठीक है। तो और कुछ नहीं कट रहा है, तो आर स्क्वायर का मान देखो, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, पांच से कट रहा है दो बार, बिल्कुल कट रहा है, और पांच से ही कट रहा है आपका पांच से छह तीन तिरसठ बार। दोस्तों आर स्क्वायर का मान ये है, तो आर का मान जो होगा ध्यान से सुनिएगा, तिरसठ को मैं लिख सकता हूं नौ गुना सात, और ये सात नीचे से ऊपर चला गया सात, और ये दो नीचे आएगा तो दो दूनी चार, तो इसका क्या करना पड़ेगा रूट, ये आर की वैल्यू है, तो आर की वैल्यू देखो नौ का रूट हो जाएगा तीन, इन दोनों में से एक सात आएगा तो सात तिया इक्कीस, और इसका रूट होता है दो, इक्कीस बटा दो मेरे पास आर का मान आ गया है। और अगर इस वैल्यू को इक्कीस बटा दो को मैं यहां पुट कर दूं, आर की जगह क्या रख दूं इक्कीस बटा दो, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, तो देखो इक्कीस से कटेगा इक्कीस दूना बयालीस, इक्कीस दूना बयालीस, और बाईस से बाईस कट गया, दो से ये दो कट गया, तो एच का मान मेरे पास सात आ गया। तो एच का मान ही मुझे चाहिए था, एच का मान सात आ गया, तो वॉल्यूम जो होता है वो पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर स्क्वायर का मान हमारे पास था, इसी को आपको सात से मल्टीप्लाई करना है। तो एक तो पॉइंट में मेरा आंसर आएगा, तो ये दोनों तो कट गए, जरूरत नहीं है। अब देखते हैं, सात पंजू पैंतीस, तीन छह सात छिंग बयालीस और तीन पैंतालीस, चार सात चौक अट्ठाईस और चार बत्तीस, दो आएगा, पांच नहीं आएगा, तो मेरा आंसर ये आ गया। मैं पूरी कैलकुलेशन नहीं करूंगा। चलो बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखो।
एबीसी की इनकम का रेशो दिया है सेवन नाइन ट्वेल्व और उनके खर्चे का रेशो दिया है एट नाइन एंड फिफ्टीन। यह है इनकम, यह है एक्सपेंडिचर। अब बोल रहे हैं कि ए अपनी इनकम का वन फोर्थ सेव करे। दोस्तों वन फोर्थ सेव करने का मतलब होता है चार में से एक रुपए सेव कर रहा है तो तीन रुपए खर्च कर रहा है। तो ए का जो इनकम और खर्चा है वो चार रुपए में से तीन रुपए खर्च होना चाहिए। मतलब ए की इनकम और एक्सपेंडिचर के रेशो को आपको चार और तीन में बदलना होगा और किसी भी रेशो में बदलने के लिए आपको पहले इक्वल करना पड़ेगा। सात और आठ को कैसे इक्वल करूंगा? सात को आठ से, और आठ को अगर मैं सात से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये इक्वल हो जाएगा, लेकिन मुझे इसे फोर रेशो थ्री में बदलना है तो मैं फोर और थ्री से और मल्टीप्लाई कर दूंगा। दोस्तों कुछ कट रहा होता तो मैं काट देता, पर नहीं कट रहा, तो आपको बत्तीस से इसको मल्टीप्लाई करना है। बत्तीस गुना सात करेंगे, सात दूना चौदह और सात तिया इक्कीस और एक बाईस, और इक्कीस से मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा वन सिक्सटी एट। एक ही इनकम ये रहा, खर्चा ये रहा, अगर घटा के देखूं तो बत्तीस और चौबीस छप्पन, छप्पन किसी एक ही ऑप्शन में है क्या? ये रहा। मैं बाकी सारी चीजें कैलकुलेट नहीं करूंगा, आप कैलकुलेट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई करके जब घटाओगे तो यही आएगा, लेकिन मुझे छप्पन एक ही ऑप्शन में दिखा, मेरा आंसर वही हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हम आगे। दोस्तों अपनी स्पीड के ऊपर ध्यान देना है आप लोगों को सभी को। क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि पंद्रह परसेंट वार्षिक दर पर एक निश्चित राशि पर दो साल बाद इतने रुपए हो जाते हैं। पंद्रह परसेंट से दो साल का ब्याज तीस परसेंट होता है, मतलब सौ रुपए एक सौ तीस हो गए, दस रुपए तेरह रुपए हो गए। तो ये वैल्यू जो आपको दे रखी है वो तेरह की वैल्यू दे रखी है, और दस की वैल्यू अगर मैं निकाल लूं तो प्रिंसिपल हो जाएगा। अगर ये तेरह का मान है या एक सौ तीस परसेंट मान लो, अगर आपको इससे दिक्कत आ रही है। दोस्तों एक साल का ब्याज अगर पंद्रह परसेंट है तो दो साल का तीस परसेंट, तो दो साल बाद वो एक सौ तीस परसेंट हो जाएगा। अगर एक सौ तीस परसेंट की वैल्यू ये है तो प्रिंसिपल की वैल्यू सौ की वैल्यू निकालने के लिए जीरो से जीरो, तेरह से काटेंगे तेरह पंजू पैंसठ, तो दस हजार पांच सौ रुपए हमारे पास प्रिंसिपल आ गया। आगे बढ़ते हैं। समान अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर वही राशि एक साल बाद कितनी हो जाएगी? देखो अर्धवार्षिक मतलब हमें रेट आधी करनी पड़ेगी, टाइम डबल करना पड़ेगा। तो रेट अब पंद्रह की जगह साढ़े सात परसेंट हो जाएगी और आपको उसको डबल करना पड़ेगा, दो साल का निकालना पड़ेगा। तो दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने का तरीका होता है कि आपको पहले इसका साढ़े सात परसेंट निकालना है। दोस्तों साढ़े सात परसेंट कैसे निकालना है, आप पहले पंद्रह परसेंट निकालो और आधा कर दो। देखो इसका दस परसेंट है एक हजार पचास, पांच परसेंट हो गया, देखो दस परसेंट एक हजार पचास, पांच परसेंट आधा हो जाएगा पांच सौ पच्चीस, तो पंद्रह परसेंट हो गया पंद्रह सौ पिचहत्तर। और अगर मैं इसका आधा कर दूं, इसको एक बार के लिए मैं सोलह सौ मान लेता हूं, थोड़ा सा ज्यादा मान लेता हूं, बाद में कम कर लेंगे, तो आठ सौ रुपए आएगा। एक्चुअल में साढ़े बारह कम होगा, पच्चीस मैंने ज्यादा माना है, पच्चीस बटा दो मतलब साढ़े बारह ज्यादा आ रहा है। तो आठ सौ रुपए पहले साल का कंपाउंड इंटरेस्ट आएगा। अगर मैं आठ सौ रुपए पहले साल का जोड़ दूं इसके अंदर, ध्यान से आप मेरी बात को समझ रहे हैं क्या?
आठ सौ रुपए अगर मैं इसमें जोड़ दूं तो ये हो जाएगा ग्यारह हजार तीन सौ रुपए। और इस पे फिर से मुझे साढ़े सात परसेंट ब्याज देना है, तो मैं पहले पंद्रह परसेंट निकालूंगा और फिर आधा कर दूंगा। ग्यारह सौ तीस रुपए दस परसेंट हो गया, ग्यारह सौ तीस रुपए, और फिर पांच परसेंट निकालूंगा, इसका आधा करूंगा, पांच सौ पचास पैंसठ के आसपास आएगा। तो अगर हम देखें पंद्रह परसेंट तो ये हो गया वन सिक्स नाइन फाइव, लेकिन पंद्रह नहीं, हमें आधा करना है तो इसका आधा साढ़े आठ सौ रुपए होता है। अगर मैं इसमें साढ़े आठ सौ रुपए जोड़ दूं दोस्तों तो ये हो जाएगा पचास एक बारह हजार एक सौ पचास। लेकिन दोस्तों हमने थोड़ी सी वैल्यू जो है वो ज्यादा ली हुई है। आप सबको पता है कि मैंने आठ सौ ले लिया था जो हमें कम लेना चाहिए था, तो हमारा जो एक्चुअल आंसर होगा वो बारह हजार एक सौ पचास से थोड़ा सा कम होगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा बारह हजार एक सौ चौंतीस। एक सौ पचास से जरा सा कम लेना है तो बारह हजार एक सौ चौंतीस हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ए को 160 किलोमीटर की दूरी तय करने में बीस से आठ घंटे अधिक लगते हैं। ए अपनी स्पीड अगर डबल कर दे, दोस्तों ऑलरेडी 50 मिनट के आसपास हो चुके हैं तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। फिर बोल रहे यदि ए अपनी स्पीड डबल कर दे तो उसी डिस्टेंस को तय करने में, लेकिन 25 क्वेश्चन करने में एक घंटा तो दोस्तों लग ही जाता है ना। यदि ए अपनी स्पीड डबल कर दे और उसी दूरी को तय करने में उसे बी की तुलना में तीन घंटे अधिक समय लगता है तो बी की स्पीड बताओ। तो स्पीड को ए और बी मान लेते हैं। आप बताओ 160 किलोमीटर को ए की स्पीड ए मान लिया मैंने, इतना टाइम लगेगा, और 160 किलोमीटर को बी की स्पीड बी मान लिया, इतना टाइम लगेगा, और ए का टाइम बी से आठ घंटे अधिक है। अब वो बोल रहे हैं अगर 160 किलोमीटर को ए अपनी स्पीड डबल कर दे, मतलब 2a कर दे, और बी की स्पीड बी ही है तो बी को इतना टाइम लगेगा, लेकिन अब ए को बी से तीन घंटे ज्यादा लग रहे हैं। दो इक्वेशन है, अगर मैं इसमें से इसको घटा दूं तो ये तो कट जाएगा, इसमें से इसको घटाऊंगा तो दोस्तों 160 बाई टू ए बचेगा। इसमें से मैंने इसको घटाया तो देखो आप समझो ये एक है और ये आधा है, एक में से आधा जाता है तो आधा ही बचता है, यही बचता है, तो ये हमारे पास बचेगा। तो ये बराबर आ जाएगा हमारे पास पांच, पांच से कटेगा बत्तीस बार, बत्तीस से कटेगा दो कटेगा सोलह बार, ए की वैल्यू हमारे पास आ गई है सोलह, ए की स्पीड सोलह आ गई है, लेकिन उसने बी की पूछी है। ए का मान अगर मैं सोलह रखता हूं दोस्तों तो ए कटेगा दस बार, दस में से आठ जाएगा बचेगा दो, ये उधर जाएगा दो से कटेगा अस्सी बार, तो बी का मान कितना आ जाएगा अस्सी, एटी हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, और ये हमारे लास्ट क्वेश्चन है। हमसे पूछा है ए का मान क्या होगा। एल्जेब्रा का सवाल है, पावर पांच है।
पावर पांच है। देखो दोस्तों अगर मैं इसको देखूं, नहीं लेकिन पावर पांच तो है ही नहीं है, तीन की पावर ये तो चार ही होता है। तो एक काम करो ना, इसको तीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। दोस्तों ये तीन के पावर चार था, अब तीन के पावर क्या बन गया, पांच बन गया। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। और ये बन गया तैंतीस। और इधर की तरफ है ए प्लस वन की पावर फाइव और ए की पावर फाइव प्लस वन। दोस्तों अगर मैं सिर्फ कंपेयर करूं तो आप ये कहेंगे कि सर अगर ये तीन है तो ये भी तीन होना चाहिए, तो ए को क्या होना पड़ेगा, दो होना पड़ेगा। लेकिन ऐसे मान नहीं सकते, आपको देखना पड़ेगा दो मानने से ये तो मैच हो गया, लेकिन क्या दो की पावर पांच बत्तीस और एक तैंतीस होता है? बिल्कुल होता है। इसका मतलब ए का मान जो है वो हमारे पास कितना आ गया, दो। ए का मान हमारे पास कितना आ गया, दो। लेकिन ऑप्शन में तो है ही नहीं ए का मान दो। ये क्या हो गया, ए का मान दो तो ऑप्शन में दिया ही नहीं है, क्या गड़बड़ कर रखी है इन्होंने। हम्म दो नहीं है तो एक काम कर सकते हैं क्या, अगर दो नहीं है तीन की पावर पांच तो दो की पावर पांच, अगर दो नहीं है तो एक काम कर सकता हूं, इसमें क्या कर सकता हूं, दो से मैं, कोई बात नहीं ऑप्शन से चेक करते हैं, एक से काम नहीं चलेगा, तीन बटा दो रखने से काम नहीं चलेगा, ये चार बटा तीन से नहीं, एक बटा दो हो सकता है क्या, एक बटा दो अगर रखता हूं तो एक बटा दो और एक कितना हो गया, तीन बटा दो। ऑप्शन से चेक करते हैं, एक बटा दो और एक कितना हो गया, तीन बटा दो की पावर पांच, और एक बटा दो की पावर पांच करेंगे तो एक बटा बत्तीस प्लस एक, तो दोस्तों ये हो जाएगा, ये हो गया हमारा आंसर, तीन की पावर पांच बटा दो की पावर पांच होगा, दो की पावर पांच से दो की पावर पांच कट जाएगा, बत्तीस और एक तैंतीस आ जाएगा। बिल्कुल दो नहीं है तो क्या हुआ, कंपेयर हमने किया, हमें ऑप्शन में दो मिलना चाहिए था लेकिन दो नहीं मिला, कोई बात नहीं, दो नहीं मिला लेकिन एक बटा दो तो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं ना। अगर मैं एक बटा दो रखता हूं तो ये हो गया तीन बटा दो की पावर पांच, और एक बटा दो रखता हूं तो एक बटा बत्तीस और एक, तो दोस्तों दो की पावर पांच बत्तीस ही होता है और ये भी दो की पावर पांच है, बत्तीस से बत्तीस कट जाएगा, बत्तीस और एक तैंतीस नीचे बचेगा और तीन की पावर पांच ऊपर बचेगा। दोस्तों मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों ने यहां पर चीजों को देखा होगा। कभी कभार देखो क्वेश्चन मैं भी यहां पर फर्स्ट टाइम आप लोगों के सामने देखता हूं ताकि नेचुरल कैसे रिएक्शंस हमारे आने चाहिए, क्या चीजें होनी चाहिए, वो हमको क्लिक होना चाहिए। कई बार कुछ क्वेश्चन देख करके मुझे भी टाइम लगता है, मैं मान रहा हूं इस बात को, लेकिन दोस्तों वो जो टाइम लगना है वो नेचुरल है। आप एग्जाम में मेंस में सौ क्वेश्चन में से सौ क्वेश्चन सबसे अच्छे तरीके से नहीं कर सकते, आपको मैक्सिमम क्वेश्चन अच्छे तरीके से करने हैं। दोस्तों मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को इस सीरीज में जरूर कुछ सीखने को मिला होगा, तो आप लोग इस सीरीज के साथ बने रहिए और maths with Mohan Gupta channel को दोस्तों थोड़ा सा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, फैलाइए, ताकि मैं इसके अंदर और कंटेंट आप लोगों के लिए अपलोड करूं। जितना प्यार, जितना अप्रिसिएशन मुझे आप लोगों से मिलता है दोस्तों, उतना ही मुझे भी मोटिवेशन मिलता है कि मैं आप लोगों के लिए चीजें और लेकर के आऊं। Thank you very much.